अगर आप कहेंगे तो इसकी रेस्पी मैं आपसे नेक्स्ट व्लॉग में शेयर कर दूँगी और यह जी मेरी इंबरूट में फ्रेंड है उसकी डेट फिक्सिंग की प्रेप्स चल रही थी तो मैंने कचलने थोड़ा सा व्लॉग में एड़ कर लेते हैं और उसके इन लॉस ल उसकी वीडियो जो है वो कैप्चर कर ली थी ताके आपसे शेयर कर सकूँ तो यह जूलरी है मैं उसको सेट कर रही थी ताके वो उसकी वीडियो अच्छी बन सके और उसके हर एंगल पर फोकस हो सके आप भी बताएगा आपको डिसाइन कैसा लगा और लेंगे का कलर जो था वो था पिंकी रेड ठीक है मेरूनिश रेड नहीं था पिंकी रेड था लेकिन अच्छा लग़ा था आप इकमेंट्स में बताएगा आपको कैसा लगा और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो उसको लाइक जरूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर अच्छी लगे तो यह बाद बाद मैंने इस वीडियो में नेक्स्ट आपके साथ अपनी शॉपिंग हाल भी शेयर किया है तो उससे रेलेटड भी कोई कुस्टेड हो तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ लीजिएगा और यह भी मुझे बताएगा कि आपको यह जूलिरी का डिजाइन बहुत प्यारा लगा है इसका नेकलिस भी प्यारा था और जुमर भी और बिंद्या भी और यह रिंग्स भी तो यह लेंगा है अच्छे लेंगे की जो ओवराल लुक मैंने आपको दिखा दिया इसकी जो कुड़ती है ना यह ना तो लॉंग थी और ना यह यह शफून के ओपर काम हुआ हुआ है और यह इसकी स्लिवस पे ओपर भी ना यह फुल काम हुआ हुआ था और आप मुझे कमेंट्स में बताएगा कि आपको कैसा लगा है मुझे भी ठीक लगा है अब आई डोंट रो कि यह मतलब उन्होंने कहां से लिया है इसलिए मैंने मैं ताकि उन्होंने किस शॉप से या किस कहां से शॉपिंग किया डोंट नो तो बराल यह इसकी ओवराल लुक है पैनल्स बने हुए थे काम हुआ हुआ था और यह ना उपर से बस उतनी स्पेस प्लेन आ रही थी वहां तक कुड़ती आ जाएगी ना तो कुड़ती के नीचे म पैनल्स बने हुए थे और उन पर लाइट काम था मैंने उसकी वीडियो बनाई है यह देखें यह इसकी बैक साइड है और यह इसके ना इसकी तरह पैनल्स बने हुए और उन पर लाइट-लाइट काम हुआ हुआ है और यह देखें इस तरह करके मैं इसको फोल ओपन करके औ ताकि कोई भी कॉर्नर मिसना हो जाए यह इस तरह अंदर यह काम था भर्मा और बाहिर वाला बैक साइड पे लाइट काम था और इसके दोपटे वह ना एक साइड पे यह वाली चौड़ी बेल बनी हुई थी ठीक है वाइड बेल और बाकी इसकी तीनों कॉर्नर पे यह बरीक वालाविकर ऊचेट की बैटिर वालावा 1जा और लाव बडी साइड की तोसीका दि की चाएड और महिग और और शाहिए उसके ने को से लूच हो पिक26िर से उनननी उसके बाद जी हमने की मार्किट से कुछ शापिंग और वो भी दिखाते हैं आपको तो अभी यहां पे हम बेट कर रहे हैं जो हमने ओर्डर किया था तो यह जी मॉल्टन लावा आ गया बहुत यमी था और यहां पे एक औरियो फ्लेवर किया यह कप और किया था जो के बिल्क क्लासिस लिए तो वो मैं आगे ना आपसे शेयर करती हूं मैंने वहां पे वीडियो बनाई नहीं तो बात में फिर मुझे घर आके बनानी पड़ी तो एक ना बेबी गल की बर्थड़े पे जाना था तो उसके लिए भी एक गिफ्ट लिए तो मुझे तो यह फ्रॉकी अच आपसे शेयर की रेंच में और यह नेट फैब्रिक पे और यह बहुत खुबसरोत ही इंबैलिश हुई है पल्स सेक्वेंस से और यह मतलब मैं आपको इसकी ओवरार लुक दिखाती हूं इसकी डबल लाइनिंग लगे हुई थी इसलिए ना मैं इसको आपको उठा के दिखा लगे हुए थे ताकि बच्ची को पेहनने में असानी हो तो परहल इसका कलर भी सिल्वरिश ग्रे साब बड़ा प्यारा मुझे लग रहा था आप भी मुझे कमेंट सुबताइगा कि आपको मेरी शॉपिंग कैसी लगी है तो अभी प्राइस भी चेक कर लेते हैं कि एक सेक् पियर्ज शूज के मैंने तो उन में से एक तो यह मेरून पंप्स है जिनकी बैक ओपन है तो यह मैंने का समर में सही रहेंगे ठेक है और इनका कलर जो है हर ड्रेस के साथ जाएगा और उसके बाद मैंने यह लिए थे चपल टाइप तो यह जो है ना आप मतलब वाशेबल ह तो यह मैंने आम पहनने के लिए लिये थे और फिर मैंने एक यह पंप्स लिये थे बीच कलर के तो आप मुझे कमेंटस में बताईएगा कि आपको मेरे जो यह तीनों शूज हैं इन में से कौन से ज्यादा अच्छ लगे हैं ठीक है उसके बाद मैंने जो लिए थे संक्लास तो यह भी आपके साथ में शेयर कर देती हूं मुझे तो यह बड़े अच्छ लगे थे मेरे फेस पर सूट किये थे मतलब मुझे उससाब से अच्छ लगे थे तो यह इनकी प्राइस है 1700 ठीक है और यह इसके उवरा लुक है और आप मुझे बताईएगा आपको अच्छ ल करते हैं तो वह स्पोर्ट्स का चुकीन है तो उसने ओर्डर की हुई थी स्पोर्ट्स की वाटर बॉटल और फुटबल मैच करते हुए जो चाज़े इस्तमाल होती है ना एक दो वह थी तो मैंने कर चलें आपके साथ शेयर कर देते हैं क्योंकि वह कह रहा था कि क्वाल्ट यह पैनने के लिए सॉक्स टाइप कुछ था ठीक है और यह भी थे वह कह रहा था कि यह आगे लेग स्पीड डाय करते हैं फुटबॉल कहलते होगे तो खैर मुझे तो इनके बारे में इतना नौलिज नहीं था लेकिन वह कह रहा था कि इनकी क्वालिटी बहुत अच्छी ह है 1010 ठीक है और यह मैं साथ दिखा रही थी कि उसने कहां से ओर्डर की है तो अगर आप भी ओर्डर करना चाहें तो कर सकते हैं ठीक है यह वाटल की जो प्लास्टिक है ना यह भी बड़ा अच्छा था और इसके क्वालिटी अच्छी थी और यह है कि अगर आप अपने बै इसके समान के ओवराल लुक थी और अभी मैं आपको दिखा देती हूं कि उसने कौन सी वेब साइट से ओर्डर किया था ठीक है और उसके बाद जी अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो उसको लाइक जूर कीजिएगा चैनल को सब्सक्राइब जूर कीजिएगा और व यूमी था और इसके लावा हमने और ओर किया था चिकनचीज पराठा पीजा पराठा और उसके लावा जो है चिकन जेल प्रीजी तो सारी छीज ही बहुत मजे पी थि शीदे ही बहुत से वीडियो को लाइक करते हैं और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करते हुए वीडियो को शेयर भी जरूर कीचिएगा ओके जी अब हम मिलेंगे न्यू कॉंटेंट के साथ नेक्स्ट वीडियो में दौा में याद रखिएगा अला फेस